ज्योतिष शास्त्र में ग्रहों की चाल बदलने को बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है। ग्रहों की चाल बदलने का सभी राशियों पर प्रभाव पड़ता है। 28 दिसंबर 2023 को बुध ग्रह ने चाल बदलते हुए वृश्चिक राशि में गोचर किया है। वृश्चिक राशि में पहले से ही शुक्र ग्रह विराजमान है, जिससे बुध और शुक्र की युति से लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण हो रहा है। वैदिक ज्योतिष में बुध ग्रह को व्यापार, वाणिज्य, बुद्धि, संचार आदि के कारक ग्रह माना जाता है। बुध एक राशि में लगभग 27 दिनों तक रहते हैं, इसलिए बुध गोचर का प्रभाव नए साल के पहले महीने तक रहेगा। मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए बुध गोचर शुभ रहेगा। इस दौरान आपके व्यापार में वृद्धि होगी, नौकरी में तरक्की के अवसर मिलेंगे और आप अपनी बुद्धि का उपयोग करके किसी भी समस्या का समाधान निकाल लेंगे। वृष राशि। वृष राशि के जातकों के लिए बुध गोचर मिश्रित फलदायी रहेगा। इस दौरान आपको व्यापार में कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आप अपनी मेहनत और लगन से उन्हें पार कर लेंगे। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए बुध गोचर शुभ रहेगा। इस दौरान आपके संचार कौशल में वृद्धि होगी। आप किसी नए बिजनेस में निवेश कर सकती हैं और आपके प्रेम जीवन में भी सुखद समय रहेगा। कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए बुध गोचर शुभ रहेगा। इस दौरान आपके करियर में तरक्की के अवसर मिलेंगे। आप किसी नए प्रोजेक्ट में शामिल हो सकते हैं और आपके परिवार के साथ भी खुशहाल समय रहेगा। सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों के लिए बुध गोचर मिश्रित फलदायी रहेगा। इस दौरान आपको आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आप अपनी बुद्धि और मेहनत से उन्हें पार कर लेंगे। कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के लिए बुध गोचर शुभ रहेगा। इस दौरान आपकी पढ़ाई में सफलता मिलेगी। आप किसी नए कौशल को सीख सकते हैं और आपकी प्रेम जीवन में भी सुखद समय रहेगा। तुला राशि। तुला राशि के जातकों के लिए बुध गोचर शुभ रहेगा। इस दौरान आपकी व्यापार में वृद्धि होगी, नौकरी में तरक्की के अवसर मिलेंगे और आप अपनी बुद्धि का उपयोग करके किसी भी समस्या का समाधान निकाल लेंगे। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए बुध गोचर स्वयं की राशि में होने के कारण अति शुभ रहेगा। इस दौरान आपकी सभी कार्यों में सफलता मिलेगी, आपके व्यापार में वृद्धि होगी, नौकरी में तरक्की के अवसर मिलेंगे और आप अपनी बुद्धि का उपयोग करके किसी भी समस्या का समाधान निकाल लेंगे। धनु राशि। धनु राशि के जातकों के लिए बुध गोचर शुभ रहेगा। इस दौरान आपके करियर में तरक्की के अवसर मिलेंगे। आप किसी नए प्रोजेक्ट में शामिल हो सकते हैं और आपके परिवार के साथ भी खुशहाल समय रहेगा। मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए बुध गोचर मिश्रित फलदायी रहेगा। इस दौरान आपको आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आप अपनी बुद्धि और मेहनत से उन्हें पार कर लेंगे। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए बुध गोचर शुभ रहेगा।
इस दौरान आपको पढ़ाई में सफलता मिलेगी, आप किसी नए कौशल को सीख सकते हैं और आपके प्रेम जीवन में भी सुखद समय रहेगा। मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए बुध गोचर शुभ रहेगा। इस दौरान आपके व्यापार में वृद्धि होगी, नौकरी में तरक्की के अवसर मिलेंगे और आप अपनी बुद्धि का उपयोग करके किसी भी समस्या का समाधान निकाल लेंगे। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर सभी राशियों के लिए शुभ रहेगा। इस दौरान लोगों को व्यापार, नौकरी, बुद्धि, संचार आदि क्षेत्रों में सफलता मिलेगी।